आज देश ram mandir में रामलला की प्राण प्रतिष्ठा का जश्न मना रहा है। इस जश्न को मनाने का सौभाग्य उन लाखों कार सेवकों की बदौलत मिला है, जिन्होंने 1990 और उन्नीस सौ बानवे में कर सेवा में हिस्सा लिया, जिसमें सैकड़ों कार सेवक शहीद हो गए। जींद से भी बड़ी संख्या में कार सेवक दोनों ही बार कार सेवा में शामिल हुए। ऐसे ही एक व्यक्ति है अशोक छाबड़ा, जो वर्तमान में हरियाणा के मुख्यमंत्री के मीडिया संयोजक हैं।
छाबड़ा जी, भगवान श्री ram mandir में प्राण प्रतिष्ठा समारोह होने जा रहा है, आप कार सेवा में भी गए थे, तो क्या आपको लगता है इसमें?
जो नब्बे की कार सेवा थी नीरज जी, उस समय मुलायम सिंह का उस समय सरकार थी, तो हम लोग जो यहाँ से कार सेवक गए थे तब उस समय संत श्री परमानंद जी महाराज हुआ करते थे। तो उनकी जो शिष्या थी, जो आज की दीदी रितंबरा जिसको कहते हैं हम, तब उनकी कथाएं, उनके बड़े-बड़े कार्यक्रम हुआ करते थे। तो हमारे यहाँ जींद में जयंता देवी मंदिर में वो कार्यक्रम करती थी, तो उनसे प्रभावित होकर हम उस समय ram mandir के आंदोलन में जुड़े थे। और कार सेवा में मैं जब गया था तो संतलाल चुग उस समय बहुत बड़ी शख्सियत थी पॉलिटिकल, अब भी हैं वो। तो उनके नेतृत्व में हम लोग यंग ब्लड थे काफ़ी, उस समय हम उस कार सेवा में गए थे। तो मुझे याद है कि रास्ते में ट्रेन खाली करवाना या फिर उस पैदल ट्रैक पे चलना, इवन देन के आप कल्पना कीजिए उस कार सेवा में चलते चलते जो जूते के नीचे का जो भाग होता है वो पूरी तरह से फट गया था और खून आने लग गया था। तब ऐसा लगा कई बार हमको कि हमसे जो आगे चल रहे थे वो हिमाचल से ग्रुप आया हुआ था और उसमें बहुत सारी यंग बच्चे थे, लड़के और लड़कियां, साउथ के बच्चे थे। तो तब लगा कि जब ये लोग चल रहे हैं तो उस समय हम भी उन्हीं की एज के आसपास ही थे। तब हम उस कार सेवा में भाग, भाग लिया। तब सरयू नदी के तट पर गोली चली, पुलिस ने आमने सामने की फायरिंग की। तब सैकड़ों लोग उस समय सरयू नदी में भी कूद गए थे। बहुत से बच्चे उसमें आसपास के थे, गोंडा के, फैजाबाद के, आसपास के जिलों के थे, जिनको शहादत हो गई, जो शहीद हो गए ram mandir आंदोलन की इस बेला में। तो तब वो बड़ा, आज भी हम याद करते हैं तो मन को एक बड़ी पीड़ा सी होती है। तो मुलायम सिंह ने जो गोली चलाई थी उस समय, हालांकि याद हम केवल कोठारी बंधुओं को करते हैं, करना भी चाहिए कि उन्होंने शहादत दी थी, शहीद हुए थे वो लोग मंदिर का की कार सेवा में। लेकिन तब ऐसे बहुत से अनगणित यंग बच्चे थे जो केवल हिंदुत्व के नाम पर, सनातन के नाम पर, और संघ उस समय आंदोलन चला रहा था, विश्व हिंदू परिषद और पूरा संत समाज उसको लीड कर रहा था। तो हम उस समय देखते थे रामविलास वेदांती जी, आचार्य धर्मेंद्र जी, साध्वी रितंबरा जी, परमानंद जी, तब ये मंच से बोलते थे। तो उस समय एक बड़ा आंदोलन था जिसको दबाने का काम उस समय की सरकार मुलायम सिंह ने किया था, गोलियां चलाई थी। तब मुझे याद पड़ता है कि शायद हम उस समय आदरणीय संतलाल जी के नेतृत्व में उन्नाव जेल में मैं 19 दिन रहा था उस समय। तो वापसी में जब हमको छोड़ा गया तो हमारे पास उस समय कोई पैसा नहीं था, कुछ नहीं था। तो उन्होंने हमें हाथ पे मोहर लगा दी थी एक, कि ये मोहर आपकी रहेगी तो आप कहीं भी ट्रेन में सफ़र कर सकते हो। तो आप कल्पना कीजिए कि किस तरह की कार सेवा थी। और उसके बाद जब दौर हुआ बाद का ये जो जब मुलायम सिंह जी जी की सरकार थी, कल्याण सिंह जी की सरकार थी, जब वो जो हमारे समाज के ऊपर, हिंदू समाज के ऊपर जो वो कलंक का वो ढांचा जो था उसको गिराया था, तब भी मैं उस कार सेवा में शामिल था। तब हमारे ग्रुप के जो एक साथी थे सुनील, तब बाद में जो नगर परिषद के चेयरमैन भी बने सुनील शर्मा, वो गुंबद से नीचे गिर गए थे उसको गिराने में। हालांकि उस समय भी जींद के 8-10 लड़के थे। मेरे को याद पड़ता है कि उस समय मेरे साथ जो थे, अभी वो हमारे यहाँ काम देखते हैं उसका, हमारे ही किसी संगठन का महेश जी है, वो भी हमारे साथ थे उस समय। एक चक्कर रोड पे महाराज जी होते थे, मुझे नाम नहीं याद आ रहा उनका, वो भी हमारे साथ थे उस कार सेवा में। 90 की कार सेवा में भी थे वो, और 92 की भी कार सेवा में थे जब वो जो जब वो ढांचा हमने गिराया था। तो वो आज भी हम याद करते हैं तो वो पल बड़े भावुक से लगते हैं कि हमने उस समय उस उस समय को देखा, और आज जब हम भव्य मंदिर बनते हुए देख रहे हैं तो लग रहा है कि जीवन सफल हो गया कि जो इतनी लंबी तपस्या हमारे समाज ने, हमारे देश ने, हमारे हिंदुत्व ने, सनातनियों ने की है, आज वो प्रफुल्लित हो रही है। आज हम मंदिर भव्य प्राण प्रतिष्ठा समारोह हो रहा है, तो अपने आप को भाग्यशाली समझते हैं कि उस कार सेवा में भी भाग लिया, और आज अपने आप को सौभाग्यशाली समझते हैं कि आज ram mandir में प्राण प्रतिष्ठा हो रही है, भगवान प्रभु श्री राम आ रहे हैं, एक नए युग का आगाज हो रहा है, तो अपने आप को भाग्यशाली समझते हैं। इन पलों को मैं ऐसे मान सकता हूँ।
ताज़ा अपडेट्स व बड़ी खबरों के लिए सब्सक्राइब करें Arth Parkash TV और बेल आइकन दबाना ना भूलें।